और बात करते हैं बकरीत की, तेवहार जल्दी आने वाला है और बकरीत पर कुर्बानी देने की प्रधा है लेगिन कुर्बानी को लेकर सीम योगी ने कुछ सक्त निर्देश दियें, वो निर्देश क्या है? आसान करके आपको समझाते हैं CM योगी ने अधिकारियों को ओर्डर दिया है कि प्रतिबंधित पशों की कुर्बानी ना होने पाए, कुर्बानी की जगे पहले से ही तै हो और विवादित समवेदन श्रील जगों पर कुर्बानी ना हो ये भिस्वनिशुत किया जाए जानवरों का खून नालियों में ना वहे, आस्था का सम्मान रखा जाए और शांतिपूर्वा करीके से तेवहार मनाये जाए ये साप-साप निर्देश सीम योगी ने अधिकारियों को दे दिये हैं क्योंकि यूपी में खुले में कुर्बानी पर पूरी तरीके से प्रतिबंद है मुखमंत्री योगी आयतनात ने तेवहारों को लेकर विसेज निर्देश दिये हैं, मुखमंत्री योगी आयतनात ने कहा है कि प्रतिबंदित जो पशू है उनको बिल्कुल नहीं काटा जाए उगर उनको काटे जाने की जनकारी मिलती है सक कारवाई की जाएगी सड़क पर नमाज पूरी तरीके से मुखमंत्री योगिया इतनात ने कहा है प्रतिबंदित है उनके सीधे तोर पर निर्देश हैं कि सड़क पर नमाज नहीं पढ़ी जाएगी और अगर ये नई प्रमपरा तेवहारों के नाम पर सुरू की जाती है तो जाहिर सी बात है कि का दरसल हर तेवहार से जुड़े एक मानिता होती है बकरीत को लेकर भी ऐसी ही मानिता है जहां से इसे मनानी की प्रथा शुरू हुई इसलामिक मानिताओं के मताबिक पैगंबर इबराहिम को नींद में आये एक सपने में अल्लाह ने अपने किसी सबसे प्रिय चीज को कुर्बान करने के लिए कहा इसलिए उन्होंने बेटे को ही कुर्बान करने करने ने लिया पैगंबर इबराहिम ने आखों पर पट्टी बांद कर उसके बाद अपने बेटे की कुर्बानी दी मगर हैरान करने वाली बात ये थी कि जब उन्होंने अपनी आखों से कपड़े की पट्टी हटाई तो देखा कि उनका बेटा सही सलामत खड़ा है और बेटे के जगे पर किसी बकरे की कुर्बानी हो गई को दिया जाता है दूसरा भाग रिष्टेदारों और दोस्तों को दिया जाता है और तीसरा भाग खुद रखा जाता है ये तोहार गरीबों और जरुरत मंदों की मदद करने और समाद में भाईचारे और सब्धावना को बढ़ावा देने की प्रिणा देता है ऐसी मानिता है झाल